हेलो स्टूडेंट्स, तो 9th physics और चैप्टर हमारा चल रहा है Gravitation. इससे पिछला लेक्चर हमने पढ़ा था universal law of gravitation, Newton का लॉ, जिसमें हमने पढ़ा था कि जो फोर्स होती है यूनिवर्स के अंदर किन्हीं भी दो ऑब्जेक्टों के बीच उसका मैग्नीट्यूड हम कैसे फाइंड करते हैं, और वो थी हमारी F is equal to G M one M two by R square. तो वो यूनिवर्सल लॉ था और वहाँ पर हमने पढ़ा था कि ये जो फोर्स होती है, इस फोर्स की क्या-क्या, अ, प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कि एक सेंट्रल फोर्स होती है, सेंट्रल फोर्स होती है पॉइंट ऑब्जेक्टों पर वैलिड होती है, सेंट्रल फोर्स होती है पॉइंट ऑब्जेक्टों पर वैलिड होती है, अरे एक्शन रिएक्शन पेयर बनाती है, लाइन ज्वाइनिंग होती है। तो ये चीज़ पढ़ी थी हमने। इसके बाद हमें इससे आगे पढ़ना था थोड़ा, तो इसके आगे हम पढ़ना है हमें एक इसका बहुत रिलेटिव सा टर्म्स है कि Newton third law of motion and gravitation, इसका क्या मतलब होता है। भाई हमने न्यूटन का थर्ड लॉ भी पढ़ा है और Gravitation भी पढ़ा है। Gravitation में जो फोर्स है वो अट्रैक्टिव फोर्स है, और न्यूटन का थर्ड लॉ क्या कहता है, every action has equal and opposite reaction, यही तो कहता है वो। यानी अगर एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स एग्जर्ट करेगा तो उतनी ही फोर्स वो भी ऑब्जेक्ट एग्जर्ट करेगा, यही है सिंपल। तो इसको ये फंडा क्या है, इस फंडे को थोड़ा सा समझते हैं हम, तो यहाँ से समझ में आएगा। क्योंकि ये फंडा की हमें नीड क्यों पड़ी, ये फंडे की नीड हमें पड़ी कि भाई हमने देखा कि न्यूटन बाबा ने बताया कि हमें कि यूनिवर्स के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट हैं हर दो ऑब्जेक्टों के बीच में ये फोर्स लगती है और इनकी नेचर अट्रैक्टिव है, यानी दोनों पास पास आ रहे हैं, भाई दोनों पास पास आ रहे हैं लेकिन फिर भी दोनों पास नहीं आ पाते। सन अर्थ के बीच में क्या Gravitation फोर्स है, लेकिन सन और अर्थ दोनों अलग अलग ही हैं। देखो अर्थ अपने ऑर्बिट में घूम रहा है, सन अपना स्टेशनरी है, ठीक है। एक सोचते हैं कि जैसे हम कोई एक ऑब्जेक्ट लें और ऑब्जेक्ट को हम अर्थ के ऊपर छोड़ें तो ऑब्जेक्ट और अर्थ में भी क्या Gravitation लगा होगा? हाँ, ऑब्जेक्ट और अर्थ में भी Gravitation लगा है। तो अगर हमारा स्टोन अर्थ की तरफ जा रहा है तो क्या अर्थ भी आ रही होगी? हाँ, अर्थ भी आ रही होगी, भाई दोनों के बीच एक्सीलरेशन होगा पक्का। लेकिन हमें स्टोन तो दिखाई पड़ता है नीचे जाता हुआ, अर्थ तो आती हुई दिखाई नहीं पड़ती। तो ये क्या है, मतलब इसे कैसे हम समझ सकते हैं, तो इसको हम समझते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो हमारा टॉपिक है Newton's third law of motion and gravitation, ठीक है। इसका थोड़ा रिलेशन पढ़ते हैं हम। Newton's third law of motion and gravitation.
ठीक है, तो Newton third law of motion, तो न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है? न्यूटन थर्ड लॉ कहता है every action has equal and opposite reaction, यानी अगर एक ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स एग्जर्ट करता है तो वही सेम अमाउंट की फोर्स वो दूसरा ऑब्जेक्ट भी उसी पर एग्जर्ट करता है। यही तो है थर्ड लॉ। यानी an object, an object exert same force, an object some force exert some force to another object, same amount of force other object will exert to first object. यानी सिंपल शब्दों में समझे, every action has equal and opposite reaction, तो यही लॉ है। तो अब अगर, और जो यूनिवर्सल है यानी Gravitation में जो फोर्स लगी है एक ऑब्जेक्ट के साथ दूसरे ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगी है, तो क्या सेम अमाउंट की फोर्स लगी होगी? हाँ, सेम अमाउंट की फोर्स लगती है भाई, एक ऑब्जेक्ट जितनी फोर्स लगाएगा वो दूसरा भी ऑब्जेक्ट उतनी ही फोर्स लगा देगा उसे। तो अब जैसे हम सोचते हैं कि भाई अर्थ है, that is earth, और इसके ऊपर हम एक स्टोन है उसे हम ऐसे छोड़ते हैं, तो क्या इन दोनों के बीच सेम अमाउंट में फोर्स लगी होगी? हाँ, फोर्स सेम अमाउंट में लगी होगी। तो इसका मतलब है कि ये स्टोन अगर ऐसे नीचे आ रहा है तो क्या अर्थ भी ऊपर आ रही होगी? लेकिन हमें इसका तो एक्सीलरेशन दिखाई पड़ता है, इसका एक्सीलरेशन दिखाई नहीं पड़ता। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि हमने न्यूटन का एक सेकंड लॉ पढ़ा है जिसमें एक फॉर्मूला आया था हमारा F is equal to M A। क्या आया था? F is equal to M A। तो यहाँ पर अगर हम एक्सीलरेशन की बात करें तो एक्सीलरेशन इज इक्वल टू होगा F अपॉन एम, यानी एक्सीलरेशन सीधा सीधा इनवर्सली है मास के, एक्सीलरेशन मास के इनवर्सली है। मास के इनवर्सली का मतलब होता है कि अब जिसका मास ज्यादा उसका एक्सीलरेशन कम, यही तो हुआ ना भाई, जिसका मास ज्यादा उसका एक्सीलरेशन कम। तो बस समझ में आ गया अब हमें कि भाई अर्थ का मास तो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, तो इसका मतलब इसका एक्सीलरेशन जो होगा वो बहुत ही कम होगा।
स्टोन का मास बहुत कम है, इसका मतलब इसका एक्सीलरेशन ज़्यादा होगा, तो जिसका एक्सीलरेशन ज़्यादा उसका मोशन हमें जल्दी दिखाई देगा। तो इसीलिए हमें स्टोन जल्दी दिखाई पड़ता है, अर्थ का मोशन दिखाई नहीं पड़ता, क्योंकि कंपेयर करेंगे हम तो हमें समझ में आ रहा है कि अर्थ का मास तो बहुत ज़्यादा है, तो इसका एक्सीलरेशन बहुत कम होगा। समझ में आया हमें ये न्यूटन थर्ड लॉ का टॉपिक Gravitation के साथ कि अगर किसी कोई स्टोन है, स्टोन और अर्थ के बीच में क्या सेम फोर्स लगेगी? हाँ सेम फोर्स लगेगी, लेकिन फिर भी हमें स्टोन अर्थ की तरफ जाता दिखाई पड़ता है, लेकिन अर्थ आती हुई दिखाई नहीं पड़ती। क्या लॉजिक है? क्योंकि इसका लॉजिक है कि जो अर्थ का एक्सीलरेशन है वो ब-, उसके बहुत ज़्यादा मास की वजह से बहुत ना के बराबर है, कम है, इसलिए उसका एक्सीलरेशन हमें दिखाई नहीं देगा। स्टोन का मास बहुत कम होता है, इसका एक्सीलरेशन ज़्यादा आएगा, वो हमें दिखाई देगा। क्लियर हुआ? चलिए इसका नेक्स्ट फंडा पढ़ते हैं आगे, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स है आपके लिए और जिसे हम जानते हैं Kepler's Laws. ठीक है, Kepler's Laws. तो केपलर्स ने अपने लॉ दिए थे किसके लिए? Kepler's law of planetary motion, Kepler's law of planetary motion. तो केपलर ने जो प्लानेट के मोशन है इनके लिए कुछ लॉ दिए, और जो हम केपलर के लॉ पढ़ते हैं उन्हें हम थ्री पार्ट्स में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम बोलते हैं कि केपलर के थ्री लॉ हैं। ठीक है, तो Kepler gave three law for planetary motion. तो जो केपलर का फर्स्ट लॉ है, Kepler's first law, Kepler's first law, और इसे हम लॉ ऑफ ऑर्बिट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, केपलर का फर्स्ट लॉ भी बोल सकते हो और इसे हम बोल सकते हैं लॉ ऑफ ऑर्बिट। अगर इसका सेकंड नाम पढ़, याद रखना है तो हम इसको लॉ ऑफ ऑर्बिट के नाम से भी जानते हैं। लॉ ऑफ ऑर्बिट क्या कहता है ये? बहुत सिंपल है। ये कहता है कि every planet, every planet revolves, every planet revolves around the sun in an elliptical path. Elliptical का क्या मतलब होता है? एलिप्टिकल का मतलब होता है ओवल पाथ में। ठीक है, एलिप्टिकल पाथ।
इलिप्टिकल पाथ या इलिप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है, पाथ समझ लीजिए चाहे ऑर्बिट समझ लीजिए, यानी इसको बोलते हैं ओवल शेप, ठीक है, elliptical orbit and sun is at its one focus, ठीक है, जो सन होता है वो वन फोकस पर होता है, क्योंकि इलिप्टिकल ओवल में दो फोकस होते हैं, ठीक है, तो सन उसके एक फोकस पर प्रेजेंट होता है। तो सबसे बड़ी बात तो इससे क्या पता चला, इस वाले से पता चला कि जो पाथ है ऑर्बिट का वो सर्कुलर नहीं है। सबसे पहला तो हमारा कंक्लूजन ये आया कि जो ऑर्बिट होती है जिसमें प्लानिट रिवॉल्व करते हैं वो क्या है, वो सन सर्कुलर नहीं है। सबसे पहला कंसेप्ट आ गया कि वो सर्कुलर नहीं है। अभी तक हम सर्कुलर मान के चलते थे, लेकिन वो सर्कुलर नहीं है, वो कुछ ओवल टाइप की है, यानी कुछ इस टाइप की होगी ऐसे। तो अगर ऐसी टाइप की है तो इसका मतलब है कि इसमें दो एक्सिस हैं, एक है माइनर एक्सिस और एक है मेजर एक्सिस। ये देखिए छोटी वाली एक्सिस है तो इसको बोलते हैं माइनर एक्सिस, माइनर एक्सिस, और जो बड़ी वाली है इसे बोलते हैं मेजर एक्सिस, ठीक है, ये बड़ी है वो माइनर, ये माइनर एक्सिस मेजर एक्सिस। जो सन होता है वो मेजर एक्सिस पर होता है, और देखिए ये सेंटर है इसका, तो सन इसके जो फोकस होते हैं वो यहाँ होते हैं, इसको बोलते हैं फोकस वन, इसको बोलते हैं फोकस टू। तो सपोज करो सन यहाँ पर प्रेजेंट है, तो ये कह रहा है कि जो each planet revolve around the sun in an elliptical path, तो एक ओवल टाइप के पाथ में, यानी जो प्लैनेट्स होते हैं वो ऐसे घूमते हैं, ये प्लैनेट्स है वो सन के चारों तरफ ऐसे घूमेगा इस वाले पाथ में। और सन कहाँ प्रेजेंट है, सन इसके एक फोकस पर प्रेजेंट है, ठीक है, इसके दो फोकस हैं, सन एक इसके फोकस पर प्रेजेंट होता है इस वाले पर, ठीक है। तो अब जो पास वाला पॉइंट होता है ये वाला यहां पर आ जाए, इसको बोलते हैं हम पेरीहिलियन, इसको बोलते हैं हम पेरीहिलियन, और इसको बोलते हैं एपीहिलियन। तो सन के जो पास वाला पॉइंट होता है उसको बोलते हैं पेरीहिलियन एक्सिस पर, और दूर वाले को बोलते हैं एपीहिलियन। और प्लैनेट कैसे घूमता है, प्लैनेट ऐसे घूमते हैं इसके पास चारों तरफ। ये कौन सी एक्सिस है, माइनर एक्सिस। ये कौन सी एक्सिस है, मेजर एक्सिस। सन कहां पर प्रेजेंट है, मेजर एक्सिस के फोकस पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये हमें समझ में आया। तो केपलर का फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि every planet revolves around the sun in an elliptical orbit and sun is at its one focus. Sun जो है एक फोकस पर प्रेजेंट है, that is the first law, और इसको बोलते हैं हम लॉ ऑफ ऑर्बिट। क्लियर हुआ law of orbit. Second law, केपलर सेकेंड लॉ, और इसको केपलर सेकेंड लॉ है ये, ठीक है, और इसको बोलते हैं हम law of areas, law of areas, यानी ये लॉ किसके लिए दिया है, एरिया के लिए दिया है। तो इसमें क्या बताया है इन्होंने, इन्होंने बताया है कि every planet sweeps equal area in equal interval of time, ठीक है, ये स्टेटमेंट है इसका, every planet sweeps equal area in equal interval of time. क्या मीन्स है इस स्टेटमेंट का, तो इसको हम थोड़ा डायग्राम से समझते हैं कि देखिए ये है इसकी elliptical orbit, major axis, minor axis, sun यहां पर प्रेजेंट है। अब ये वाला पार्ट दूर है, ठीक है, सपोज करो एक प्लानेट यहां पर है ए पर, और वो एक टाइम ड्यूरेशन यानी टी टाइम में वो ए से बी पर आ गया। सेम अब इस साइड आते हैं, वही प्लानेट सी पर है और उसी टाइम में जितने टाइम ड्यूरेशन में वो ए से बी पर पहुंचा है उसी टाइम ड्यूरेशन में वो सी से डी पर पहुंच गया, उसी टाइम ड्यूरेशन में वो सी से डी पर पहुंचा। तो हमने इस एरिया को कवर करके देखा यहां से सन से, तो ये एरिया इतना आया, और इसको कवर करके देखा तो ये एरिया इतना आया, यानी ये एरिया ए वन, ये एरिया ए टू। आगे समझ में, ये एरिया ए वन, ये एरिया ए टू। तो देखिए लेंथ ऑफ आर्क इसकी तो कम है और इसकी लेंथ ऑफ आर्क ज़्यादा है। अगर हम लेंथ ऑफ आर्क की बात करें, length of arc of A B is less, अब ए बी की लेस देन है less than length of arc C D. भाई सी डी की लेंथ ऑफ आर्क ज़्यादा है और ए बी की कम है, ठीक है, तो लेंथ ऑफ आर्क तो कम है, लेकिन हम देखते हैं कि एरिया इक्वल है, यानी A one is equal to A two, A one is equal to A two. इसका मतलब है कि जो प्लैनेट्स है उसकी स्पीड डिफरेंट होती है। जब वो सन से दूर होता है तो उसकी स्पीड कम होती है, जब वो सन के पास होता है तो उसकी स्पीड चेंज होती है। यानी जो प्लैनेट्स है उसकी जो रोटेशन की स्पीड है वो कांस्टेंट नहीं है, सेम नहीं है। यहाँ पर देखिए कम स्पीड है, यहाँ पर स्पीड ज़्यादा है क्योंकि उसने लेंथ ऑफ आर्क इतना कवर करा है, यहाँ पर केवल इतना कवर करा है, लेकिन जो एरिया है वो सेम है। क्लियर है ये? और केपलर का थर्ड लॉ, ठीक है, केपलर्स थर्ड लॉ, क्योंकि केपलर ने तीन लॉ दिए थे तो इसको हम लॉ ऑफ पीरियड के नाम से भी जानते हैं, लॉ ऑफ पीरियड्स। इसमें क्या बोलते हैं? इसमें बोलते हैं the square of time period, the square of time period, किसका time period? The square of time period of revolution of a planet, of revolution of a planet is directly proportional to the cube of radius. ठीक है, तो बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था ये भी इनका कि टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर क्यूब के, time period is directly proportional to radius of orbit उसकी। So R cube directly proportional T square के, R cube directly proportional T square के, यहां पर एक कांस्टेंट आ गया तो R cube upon T square is equal to constant.
ठीक है, तो ये थर्ड लॉ है कि जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है वो क्यूब, किसकी क्यूब, रेडियस, उसकी ऑर्बिट की रेडियस की क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, टाइम पीरियड का स्क्वायर इज इक्वल टू जो एलिप्टिकल ऑर्बिट है उसकी एक्सिस के, ठीक है, यानी इसके एक्सिस के, इसके क्या होता है, क्यूब के इक्वल होता है। तो T square directly proportional R cube, तो that is the third law जिसे हम लॉ ऑफ पीरियड के नाम से जानते हैं। तो ये थे केपलर के 3 लॉ फॉर Planetary Motion, ठीक है, जो क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद हम आपसे मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, और इसके बाद हम पढ़ेंगे न्यूटन स्क्वायर लॉ क्या होता है और ग्रेविटी के बारे में बातें करेंगे। तो पढ़ते रहें, स्टडी करते रहें, आगे बढ़ते रहें। All the best.